आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर आज आपको बताएंगे excellent news about Future Group. और जी हाँ, ये मर्जर वाली न्यूज नहीं है, वो न्यूज पुरानी हो चुकी है। हम आपके लिए लाए हैं exclusive new greatest news for Future Group. आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बताएंगे, जरा एक बार समरी कर दें आज का रिएक्शन क्या हुआ है। जो पहली न्यूज थी हमारे पास में, ओल्ड न्यूज की बात कर रहे हैं यहाँ पर अभी चौबीस हजार सात सौ इकहत्तर करोड़ में रिलायंस ने retail warehouse as well as logistic warehouse business को एक्वायर कर लिया FUTURE Group के। तो वो तो न्यूज थी, उसका जो रिएक्शन बना है आपको पता ही था, जैसा हम लोग इस डील को ट्रैक कर रहे हैं। अपर सर्किट शुरू हो गए हैं, अब इक्कीस रुपए दस पैसे पर बंद हुआ है, पांच परसेंट का अपर सर्किट लगाकर। और वॉल्यूम देखिए क्या शानदार, दो दशमलव सात करोड़ शेयर चेंज हुआ है फ्यूचर एंटरप्राइज ग्रुप के। और डिलीवरी वॉल्यूम और भी ज्यादा बढ़ गया है, सेवेंटी परसेंट के आसपास होने लगा है डिलीवरी वॉल्यूम, जो कि बहुत अच्छी बात है। और अब ये बावन की रेंज के अपर सेक्शन में आ गया है, जो कि इसके लिए काफी अच्छी खबर है यहाँ पर। तो ये तो रिएक्शन हुआ इस न्यूज का। अब आपको यहाँ चीज एक चीज समझनी है दोस्तों, रिलायंस ने जो अभी पैसे, जो बात डील हुई है उसके हिसाब से थर्टीन परसेंट स्टेक वो लोग लेंगे, छह परसेंट शेयर होल्डिंग, सात परसेंट कन्वर्टेबल वारंट्स, और कन्वर्टेबल वारंट्स का उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट अभी देना है और अट्ठारह महीने का लॉक इन पीरियड है। टोटल उसकी वैल्यू जो है वो हो जाएगी दो हजार सात सौ अट्ठानवे करोड़ की। अगर इसको हम लोग पूरा कैलकुलेशन करें मैथ्स के बेसिस पर, तो सिंपल कैलकुलेशन बन रही है, मर्ज FEL की वैल्यूएशन जो की गई है इस डील के अकॉर्डिंगली वो इक्कीस हजार पांच सौ तेईस करोड़ की की गई है, जो कि ऑलमोस्ट हमारे लेवल के पास पास थी, जो हमने बाईस हजार करोड़ के आसपास FEL की मर्ज एंटिटी की वैल्यूएशन की थी। तो अब इससे रिलायंस को फायदा मिलेगा, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी, स्टोर्स बढ़ गए हैं और साथ में ग्रोथ बढ़ेगी। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या थी FEL रिलायंस के पास में कि रिलायंस के पास में स्टोर तो बहुत ज्यादा थे, पर उनका ज्यादा रेवेन्यू जो आता था वो सिर्फ व्हाइट गुड्स से आता था, इलेक्ट्रॉनिक व्हाइट गुड्स से। अब इसके मिलने से उनको एफएमसीजी में बड़ा, बहुत बड़ा ग्रोथ मिलेगी, और जो कि एफएमसीजी और जो आपका फैशन अप्रैल है उसमें सबसे अच्छा ग्रोथ अपॉर्चुनिटी है इंडिया में आगे चलकर। तो यही एक स्ट्रेटेजिक रीजन है इसने लिया है, इससे दोनों ग्रुप को बहुत अच्छी वैल्यू क्रिएट होगी। अब हम जरा एक बार इसका चार्ट भी देख लेते हैं, जो एक्सक्लूसिव न्यूज आने से पहले उसके बारे में क्या हो रहा है यहाँ पर। अगर हम एफएससी की बात करें तो FSC is one of the good integrated company under Future Enterprise Limited, और ये इंश्योरेंस में भी है, जिसके सनी बंसल uh, जी ने इसको खरीद दिया है कुछ पोर्शन इसके इंश्योरेंस ग्रुप के लिए। और ये लोग आपको फिक्स्ड डिपॉजिट भी कराते हैं। अगर FUTURE Group का आपके पास फिक्स्ड डिपॉजिट है तो वो अभी भी आपके पास FUTURE Group का ही रहेगा। एक कॉमन क्वेश्चन ये बन रहा था कि हमारी FUTURE Group का फिक्स्ड डिपॉजिट सेव है? जी हाँ, वो सेव है आपस में आराम से। तो ये FEL जो है ये काफी अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर, ग्लोबल फैशन और सब जगह काम करता है। इसके साथ में अब सारी मर्ज हो जाएंगी तो ये बहुत अच्छा बन जाएगा एज अ सिंगल यूनिट। तो अगर आज का चार्ट देखें तो देखिए वॉल्यूम दो दिनों से क्या शानदार वॉल्यूम आ रहा है। तो जिन लोगों को पता है उन लोगों को पता है।
यहाँ पर डील हो चुकी है, तो इसका रिजल्ट चार्ट पर भी क्लियर नजर आ रहा है। और उसने जो अपना पिछला हाई था वो भी तोड़ दिया था। यहाँ पर देखिए उन्नीस रुपए का हाई था, वो तोड़कर अब इक्कीस रुपए की तरफ चल रहा है। तो अब इसका प्रोजेक्शन क्या होगा बताते हैं। देखिए तो अब अगर इसका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का चार्ट देख लें हम लोग, तो आपको क्लियर इंडिकेशन मिलेगा कि ये कहाँ जाएगा आगे आने वाले समय में। तो देखिए अब बताते हैं आपको, इसका अगर चार्ट बनाए तो आपको दिखाई देगा क्लियरली कि आगे प्रोजेक्शन में कहाँ तक जा सकता है ये, क्योंकि इसमें अगर आप इसका शेयर होल्ड नहीं करना चाहते हैं आगे टाइम पे, तो फिर आपको पता होना चाहिए कि कहाँ पे आप इसका प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। वो भी एक इंपॉर्टेंट चीज होती है जहाँ पे आपको प्रॉफिट बुक करना होता है, तो उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि कहाँ पे इसका प्रॉफिट बुक चलेगा आगे चलकर आपके लिए। अब इसको फिक्स करते हैं यहाँ से। देखिए ये इसका एक चार्ट बन गया है आपका, इसको आप एडजस्ट कर देंगे थोड़ा सा ऊपर की तरफ। तो ये देखिए ये हमारा इसका पोर्शन बन गया, नीचे के पोर्शन को थोड़ा सा ऊपर ले आते हैं। तो ये अपवर्ड चैनल जो बना हुआ है अभी यहाँ पर देखिए, तो इसके अपर जोन में आ रहा है यहाँ पर, जो कि एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है। अब इसका अपर जोन यहाँ पे बाईस को क्रॉस करेगा, जो कि डेफिनेटली इसको क्रॉस करना ही है इसको जाके, तो ऊपर जाएगा और ऊपर जाने के लिए तैयार हो जाएगा, तो और भी एक्सपोनेंशियल ग्रोथ दिखाई देगी यहाँ से आगे आने वाले टाइम में। जैसे ही चैनल को ब्रेकआउट देगा तो टेक्निकली भी ये बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट माना जाता है अगर चैनल को ब्रेक करके ऊपर जाता है तो। तो उसके हिसाब से आगे आने वाले टाइम में काफी अच्छा व्यू रहेगा। अगर सुपर ट्रेंड जो एक इंडिकेटर देता है डे ट्रेडिंग के बेसिस पर भी, आप देख सकते हैं कि इसने बाई ट्रेंड दे दिया है पिछले तीन दिनों से, और वो बहुत स्टीप कर्व से ऊपर जा रहा है। इसका मतलब काफी अच्छा पॉजिटिव मोमेंटम आगे के टाइम में भी कंटिन्यू रहेगा और वॉल्यूम के साथ जा रहा है। देखिए आप सिर्फ सुपर ट्रेंड ही नहीं, आप वॉल्यूम भी देखिए, दो दिनों से वॉल्यूम बहुत तगड़ा वॉल्यूम है इसमें यहाँ पर, आज भी और कल भी वॉल्यूम इसका अच्छा वॉल्यूम था। तो दोस्तों अगर आज निफ्टी का कारोबार देखें, निफ्टी में कुछ ही शेयर थे जो आज पॉजिटिव रहे मार्केट में, जिसमें आपका FUTURE Group सबसे अच्छा है। निफ्टी करीब दो परसेंट गिरा है और बैंक निफ्टी करीब करीब तीन प्रतिशत के आसपास गिरा है। हम लोग खूब एक्टिवली ट्रेड करते हैं और हम लोगों ने अपने क्लाइंट्स को सुबह ही मॉर्निंग में ही बैंकिंग स्टॉक से निकलने की एडवाइस कर दी थी अराउंड टेन ओ क्लॉक, और उसके बाद हमने एग्रेसिव पोजीशन भी ली थी अपनी शॉर्टिंग करने के लिए मार्केट में, तो हमने वहां पे भी पैसा कमाया। जो अब जो हमारी सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज है जो आपके लिए, जो आगे के ग्रोथ को बताएगी इसके, तो as per bulletin line market research report, global multi enterprise supply chain business network market future growth की उन्होंने स्टडी की है 2020 से लेकर 2025 तक। उसकी बहुत बड़ी रिपोर्ट आई है, उसमें करीब करीब 27 डिफरेंट चैप्टर्स हैं जो टोटल मिलाकर 130 पेज के आसपास की रिपोर्ट है। उस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली ग्लोबल सप्लाई चेन जो है मार्केट आगे आने वाले टाइम में काफी अच्छा ग्रो करने की उम्मीद है, जब से कोविड के बाद खत्म होने के बाद में कोविड की सप्लाई चेन फिर से इंप्रूव हो जाएगी इसकी। जो उन्होंने प्रोडक्ट टाइप इसमें सर्च किए हैं वो retail, energy, cosmetic, health care, government, transport और मैन्युफैक्चरिंग। तो इसमें जो फ्यूचर एंटरप्राइज का नाम है वो रिटेल के सेगमेंट में है, कॉस्मेटिक, हेल्थ केयर, ट्रांसपोर्टेशन क्योंकि Future Supply Chain है उसके साथ में, और मैन्युफैक्चरिंग जो कि FMCG plus future lifestyle fashion के साथ में।
तो इन सब के चलते हुए उन्होंने बताया है कि आने वाले टाइम में सीएजीआर जो होगी इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली वो सिक्स परसेंट के आसपास रहेगी। सिक्स परसेंट थोड़ा सा कम बताया है, ओवरऑल ईयर के बेसिस पर अप्रॉक्सीमेटली सिक्स परसेंट इसको राउंड ऑफ करके बताया आपको। तो अब इसका मतलब क्या होता है कि जब ये सारी इंडस्ट्री ग्रो करेंगी तो जो उनकी इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशंस है जिसमें FEL का नाम है अच्छे से, वो काफी बढ़िया तरह से ग्रो करेगी। और इसके साथ में सिक्स परसेंट ग्रो का मतलब आपको एनुअली काफी अच्छा ग्रोथ मिलेगा। ये क्यूमुलेटिव एक्यूमुलेटिव ग्रोथ है, तो हर साल छह परसेंट बढ़ने का मतलब पुराना बेस एक सौ छह हो जाएगा, फिर छह परसेंट बढ़ेगा, फिर पुराना बेस, तो ये इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिलने वाली बात हो जाती है जो कि स्टॉक मार्केट को बहुत अच्छा फेवर करेगी आगे आने वाले टाइम में। इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंगली जो रिपोर्ट स्टडी की गई है वो North America, South America, Europe including UK and South Africa, फिर एशिया और साथ में ऑस्ट्रेलिया, सारे कॉन्टिनेंट्स को इन्होंने रिपोर्ट में इंक्लूड किया हुआ है। दोस्तों अगर आप हमारी ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी दोस्तों तो एक बार वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। आने वाले समय में बहुत अच्छा टाइम रहेगा FEL को स्टॉक को होल्ड करने के लिए लॉन्ग टर्म के लिए। अगर आपको रिपोर्ट के बारे में कुछ डिटेल चाहिए तो उसके कॉन्टैक्ट डिटेल यहाँ पर है और इसकी वेबसाइट भी यहाँ पर दिखाई हुई है। जैसा हमने बताया, हम निफ्टी और बैंक निफ्टी के अपने पेड कस्टमर्स को एडवाइस करते हैं according to the market conditions during the day time. और अगर आपको ये पेड सर्विस चाहिए, एट थाउजेंड रुपीज चार्जेस हैं। Please contact Bhavna Dhir number seven at the rate Gmail dot com अगर आप उसमें इंटरेस्टेड हैं। तो अब तीसरी रिपोर्ट, तीसरी इंफॉर्मेशन जाने से पहले हम लोग जरा कुछ और इसका टेक्निकल स्टडी कर लेते हैं आज के पैरामीटर के स्पेसिफिकली, और देखते हैं कि क्या आगे की संभावनाएं बन सकती हैं इसमें। तो अगर इस स्टडी को डिलीट कर दिया जाए यहाँ से और हम लोग ऐड करेंगे कुछ पैरामीटर्स। पहले इसको आज का इंटरडे का चार्ट दिखाते हैं। देखिए, जिसको हमने जैसे अपने वीकेंड पे हमने हर कंपनी का वीडियो बताया था कि आप इसको राउंड फिगर कर लीजिए और अगर आप ऐड करना चाहते हैं और तो ऐड क्वांटिटी कर लीजिए। आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा दोस्तों कि आपको जो मौका मिला है यहाँ पर पहले 15 मिनट के टाइम में और बल्कि पहले एक दो मिनट के अंदर क्या आपने यहाँ पे एग्जीक्यूट कर पाए नहीं कर पाए। हमने बताया था कि इसको अपर सर्किट के लिए 9 बजे से पहले आप 9 बजे के आसपास आप इसको ऑर्डर को रख सकते हैं अपने पास में एग्जीक्यूट करने के लिए। इसके टारगेट बहुत अच्छे रहेंगे आगे आने वाले टाइम के लिए। तो आप बताइएगा कमेंट में अगर आपने डाला है। और देखिए वॉल्यूम भी है, ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पे बिका नहीं है, यहाँ पे बिका है। अगर हम इसको थोड़ा सा और छोटा करके दिखाएं आपको तो दो मिनट का टाइम फ्रेम दिखाते हैं ताकि आपको पता लगे एग्जैक्टली क्या हुआ है। तो देखिए दो मिनट के लिए, तो दो मिनट के पहले टाइम पे इसने यहाँ पर एक्टिविटी की है, खुला यहाँ पर था, दो मिनट दो मिनट तक इसने काम किया है, बीस रुपए पे खुला और जाते जाते वो इक्कीस रुपए पर बंद हुआ है। तो आप बताइएगा कमेंट में अगर आपने इसको खरीद पाए कि नहीं खरीद पाए, क्योंकि वॉल्यूम आज का वॉल्यूम कल से भी ज्यादा था, इसका वॉल्यूम फ्राइडे से भी ज्यादा वॉल्यूम था। तो ये अच्छी बात है कि जो लोगों को राउंड फिगर करनी हो राउंड फिगर कर सकते हैं। हम मेरा सिर्फ यही रिक्वेस्ट है कि आप इसको टेन के मल्टीप्लाई में रखिए ताकि आपको आने वाले टाइम में इससे कोई दिक्कत ना हो। जो उसका पार्शियल रेशो होगा उसमें फिर थोड़ा दिक्कत रहता है, इसलिए बेटर है कि जब उनको बता दिया कि टेन कर है, आपके पास अपॉर्चुनिटी है तो आप इसको खरीदिए टेन के मल्टीप्लिकेशन में।
तो अगर हम अगला इंडिकेटर दिखाएं अभी यहाँ पर, हमारा one of the favourite indicator है एलिगेटर, जो कि आपको ऑटोमेटिकली मूविंग एवरेज करने की जरूरत नहीं होती, वो दिखा देता है। तो देखिए अब पिछले पांच दिनों से इसने अपवर्ड खोला है और गैप बढ़ता जाएगा अब ऊपर चलने पर, तो ये काफी अच्छा पॉजिटिव इंडिकेटर मूव करेगा कि कहां पर जा सकता है। इसका टारगेट भी हम बताएंगे आपको और आपको रणनीति हम फिर से बता रहे हैं। अगर आप इसको अभी भी खरीदना चाहते हैं तो कल इसको फिर से खरीद सकते हैं। अपर सर्किट पर नौ बजे के आसपास से पहले आपको ट्रेड एंटर करनी है अपनी, और जिसमें आप इसका अपर सर्किट लिमिट पर अपना प्राइस सेट कर दीजिए। अगर आपको मिलना होगा तो आपको मिल जाएगा, जितनी क्वांटिटी चाहिए उतनी क्वांटिटी अभी भी आप FEL की ले सकते हैं दोस्तों। अब अगर हम इसमें आरएसआई देखें तो क्योंकि अब कंटिन्यूअसली ऊपर चलेगा तो फिर आरएसआई का प्रेशर भी आएगा नीचे से, तो वो भी आपको देखना है आरएसआई कितने लेवल पर रहेगी इसकी। अभी अगर आरएसआई की बात करें तो चौहत्तर के आसपास लेवल है, तो अभी आराम से नब्बे तक जा सकती है आरएसआई। जब न्यूज बेस्ड इन्फॉर्मेशन है तो अस्सी को क्रॉस करके थोड़े दिन पचासी नब्बे तक जा सकती है। तो अभी कोई घबराने वाली बात नहीं है आरएसआई के रेफरेंस में, आप कंटिन्यू, अभी प्रॉफिट बुक करने की जरूरत नहीं है इसमें। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो आपका स्वागत है। यहाँ पर हमने एजुकेशन वीडियो की सीरीज बनाई हुई है, अगर आप चाहें तो उसको वीडियो देख सकते हैं जो आपको मन करे। एक रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप इसको देखेंगे तो आपको एटलीस्ट कुछ फायदा होगा। Seven mistakes to avoid in market, hopefully you will learn that. अब अगर हम बात करें इसके साथ में आगे आने वाले टाइम के लिए क्या कर सकते हैं यहाँ पर, इसकी अगर फिर से हमको अपॉर्चुनिटी मिले तो डेफिनेटली आपका रिकमेंडेशन यही रहेगा कि आप खरीदिए इसको, जब आपको मिले तब आप खरीद लीजिए, ताकि आपको आराम से इसमें दिखाई दे जाए कि आगे आने वाले टाइम पे इसका कहां पर एक्टिविटी हो सकती है। अब इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट आपको समझ-, समझाते हैं। कुछ लोग हमसे पूछ रहे हैं कि सर ये जो डील हुई है इसका जो प्राइस होगा वो कितने पे सेट कर सकते हैं इसको अपने रेफरेंस से, तो इसका एक बहुत अच्छा पैरामीटर होता है जो हम आपको बताना चाहते हैं अभी यहाँ पर। तो देखिए पहले हम इसको थोड़ा सा जूम आउट कर देते हैं और इसका एवरेज निकालते हैं। जनरली जब भी कोई डील होती है तो डील एक दिन की बात नहीं होती है, डील का जो एवरेज लिया जाता है वो तीन महीने का एवरेज लिया जाता है। तो अगर हम यहाँ से देखें तो हमने इसका एवरेज निकालना शुरू किया यहाँ से तीन महीने के लिए, तो तीन महीना ये हो गया, जून जुलाई अगस्त, तीन महीना हो गया एग्जैक्टली, ठीक है। तो जो इसका एवरेज है वो करीब करीब पंद्रह रुपए के आसपास आप मान सकते हैं। तीन महीने में इसने एवरेज जो ट्रेड किया है वो पंद्रह रुपए के आसपास किया है। अगर वेटेज एवरेज करेंगे तो वो काफी ऊपर आएगा, पर हम सिंपल एवरेज भी लेते हैं तो पंद्रह रुपए के आसपास है। पंद्रह रुपए से अगर इसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन डबल भी कर देंगे तो तीस के आसपास बनती है, पर क्योंकि इसका वेटेड एवरेज ऊपर यहाँ पर ज्यादा है, देखिए वेट इसका यहाँ पर ज्यादा है, वॉल्यूम यहाँ पर सबसे ज्यादा ट्रेड हुआ है, तो वेटेड एवरेज करेंगे तो करीब करीब आपका बीस के आसपास इसका वेटिंग एवरेज आता है, उन्नीस बीस के आसपास इसका वेटिंग एवरेज आएगा। तो इसका मतलब यह है कि इसकी जो फेयर वैल्यू होगी वो डील के अकॉर्डिंगली वो अड़तीस तक हो सकती है, हो जाए जाने के लिए। अब देखिए तो मार्केट के ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि आज मार्केट काफी ढीला गया है, जैसा हमने आपको बताया मार्केट आज निफ्टी बैंक निफ्टी सब लोग ढीले गए हैं, तो अगर ज्यादा ढीले जाएंगे तो फिर मार्केट पे थोड़ा प्रेशर पड़ता है हर स्टॉक पे। ऐसी बात नहीं है स्टॉक कोई भी हमेशा ऊपर चलता रहेगा, अगर मार्केट नीचे जाएगा तो उसका स्टॉक का प्रेशर नीचे रहेगा। तो इसके चलते हुए आपको थोड़ा सा सावधान भी होने की जरूरत है। मार्केट अगर ज्यादा नीचे करेक्शन करेगा थोड़ा प्रॉफिट बुक भी कर लीजिएगा वहां पर, ये हमारी सलाह रहेगी आपको उसके रेफरेंस में।
अब अगर हम आपको लास्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चलें तो लास्ट इन्फॉर्मेशन जो है इन्फॉर्मेशन नंबर थ्री जो कि आपको पता ही होगी ऑलरेडी, इसमें डील अभी अप्रूवल नहीं हुआ है SEBI का। Once it is approved then this is the ratio which you already know. इसमें जो एडवांटेज मिलेगा आपको, इसका FUTURE Group की सिनर्जी जो मिलेगी, सारा का सारा FEL के जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हैं वो अब जियो मार्ट पर भी बिकने लगेंगे। तो वो एक नया चैनल मिल गया है यहाँ पर कस्टमर को डायरेक्ट रीच करने के लिए। और आजकल सब लोग मोबाइल फोन पे ऑर्डर करना पसंद करते हैं बाजार ना जाकर, तो इसलिए उनको अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाएगा जिसके थ्रू वो डिलीवरी घर पे मिल जाएगी उनको। और रिलायंस नेटवर्क के स्टोर को भी ये लोग डील काटा करेंगे इसके साथ में। तो अच्छा फॉर्मेट है, अच्छी व्यू बन रही है इनके साथ में इस काम के आगे बढ़ने के लिए। अब अगर हम टारगेट बात करें FEL का, हमारे हिसाब से दोस्तों जो इसका टारगेट बनेगा वो हमने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है, और अगर चेंज होता है तो हम इसका वीडियो डेली अपलोड करेंगे ताकि आप लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपके पास रहे। हमारे हिसाब से टारगेट है छत्तीस रुपए का, thirty six rupees is our target. तो अभी यहाँ से अभी इसका और पोटेंशियल है ऊपर जाने के लिए, तो आप चाहें तो इसको और अक्यूमुलेट कर सकते हैं अपने इस टारगेट के लिए। हमारे पास बहुत कॉमन क्वेश्चन आता है, क्या सर हम मंडे को इसको खरीद लें? जी हाँ दोस्तों, आपने मंडे को नहीं खरीदा है कोई बात नहीं, अब आप ट्यूसडे को खरीदिए इसको, और जब तक इसका टारगेट ना आ जाए तब तक आप इसको कंटिन्यू खरीद सकते हैं अगर आपको मिलता है। आगे आने वाले टाइम में शायद वॉल्यूम कम रहेगा आपके पास में खरीदने के लिए। दोस्तों ये तो अभी इसकी वीडियो की इन्फॉर्मेशन यहाँ पर रखते हैं। अगर आपके पास कोई स्पेशल क्वेश्चन है जो आप को हम आंसर नहीं कर पाए तो कमेंट बॉक्स में डालिए, हम लोग वीडियो के थ्रू उसको आंसर करने की कोशिश करेंगे। अपॉलोजीज क्योंकि हम सारे कमेंट का आंसर नहीं कर पा रहे हैं, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, तो इसके लिए अपॉलोजीज। हमारी टीम अंडर द वेदर है अभी इस टाइम पे, हमारे दो मेंबर छुट्टी पे भी गए हुए हैं, तो इसलिए हम ज्यादा रिस्पॉन्ड नहीं कर पा रहे हैं। धन्यवाद आपका समय देने के लिए। मैं आशा करता हूँ आपका दिन मंगल में जा रहा है। जय हिंद।